और लेट चेक इट आउट गाईज, स्वागद आपका स्टोन टेक में, दोस्ता जम कंपेर करेंगे रिसेंटली इंडिया में लॉंच दो किलर स्पक्स वाले गेमिंग स्मार्टफोन को, जिनका नाम है नाम है नथिंग फोन 2A+, और रियल में 13 प्रो, और जानेंगे कि इन दो दोनें मुबाइलों के डिस्प्ले का बारे में, जिसमें दोनें मुबाइल में आपको 6.7 इंचेस के एमोलेट डिस्प्ले देखने को मिलेगी, अगर बात करें इसकी इंडेंसेटी की तो नथिंग में आपको 395 PPI इसकी इंडेंसेटी देखने को मिलेगी, अगर बात करें भूर फ्रेटे ओ़्र देखने को मिले का, तो दुने बाध करें, भूर न ही किरें, न को एदो Android 14 operating system देखने को मिलेगा, जो के Nothing OS 2.6 पर बेस्ट होगा, वही Realme में आपको Android 14 operating system देखने को मिलेगा, जो के Realme UI 5.0 पर बेस्ट होगा, चिपसाट की बात करें तो Nothing में, Media Day Dimensity 7350 Pro Processor आपको देखने को मिलेगा, वही Realme में आपको Snapdragon 7S Gen 2 Processor देखने को मिलेगा, अगर बात करें द बात करें इंटर्नल में मैमोरी की तो Nothing बस को 256 GB में ही देखने को मिलेगा, वही Realme में आपको 128 GB, 256 GB और 512 GB के वेरेंट्स देखने को मिलेगा, अगर बात करें रायम की तो दोने ऻीannel में आपको 스ट ही मुपैल में आपको Japanese 2.2 Stories टैप देखने को मिलेगा, और एकर बात करें अगर बात करें साउंड क्वालिटी की तो दोने मोबाइल में आपको 3.5 अम जाक का फीचर भी देखने को नहीं मिलेगा अगर बात करें फिंगरपिंट संसर की तो दोने मोबाइल में फिंगरपिंट संसर आपको अंडर डिस्पले देखने को मिलेगा और दोने मोबाइल में आपको 2.0 टैप सी USB पोर्ट भी देखने को मिल जाएगा अगर बात करें इंफरा रेट पोर्ट और NFC की तो दोने मुबैल में इंफरा रेट पोर्ट का फीचर आपको देखने को नहीं मिलेगा लेकिन आपको NFC का फीचर देखने को मिल जाएगा अगर बात करें दोनों मुबैलों के बैटरी सेग्मेंट की तो अगर बात करें दोनों मुबाइलों के प्राइस की तो दोने मुबाइल का प्राइस 27,999 होगा तो दोस्तों ये था इन दोनों मुबाइलों का complete comparison ओवरल देखाया है तो दोस्तों दोने मुबाइल में काफी अच्छे features आपको देखने को मिलेंगे लेकिन performance के according आपको Realme 13 Pro काफी बेटर देखने को मिलेगा तो इस comparison का clear winner होगा Realme 13 Pro अगर आपको वीडियो चलेगा तो वीडियो को like share ज़रूर करना और चैनल को subscribe करके बैल notification को भी on कर लेना और comment करके बताने के आपको वीडियो कैसा लगा तक के लिए इतना ही मिलता के लिए वीडियो में